Hello my dear students, Hindi learning channel में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका class 6 Sanskrit chapter 1 vandana लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई है। बच्चों, ये पाठ वंदना जो कि आपकी बुक का फर्स्ट लेसन है, बहुत इजी वे में आपकी अध्यापिका आपको हिंदी ट्रांसलेशन यानी कि हिंदी अनुवाद करके बताएगी। ध्यान से सुनिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे चैनल को ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए पाठ शुरू करती हूं। वंदना। ईश्वर की स्तुति, प्रार्थना और उपासना ये सब हमें सुबह उठकर जरूर करना चाहिए ताकि कोई भी काम हम जब सुबह शुरू करते हैं तो उस काम में ईश्वर का आशीर्वाद जरूर हमें मिले। चलिए, ये वंदना जो है हमारे स्कूल्स में जब भी असेंबली होती है उसमें भी ये प्रेयर की जाती है। सुनी ही होगी आपने, त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुच सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव सर्वम मम देव देव। जी हाँ, त्वमेव मतलब तुम ही, माता मतलब माँ, च मतलब और, पिता मतलब पिता, त्वमेव मतलब तुम ही, यानी कि you are my mother and my father. हे परमेश्वर, तुम ही माता हो और तुम ही मेरे पिता हो। त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव मतलब तुम ही, बंधु के आगे च लगा हुआ है, च का मतलब होता है और, तुम ही बंधु और तुम ही मेरे सखा हो, यानी कि you are my family and you are my friend. त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव विद्या तुम ही विद्या, और द्रविणम मतलब धन, और तुम ही मेरी धन संपत्ति हो, यानी कि you are my knowledge and you are my wealth. त्वमेव सर्वम मम देवदेव, यानी कि हे परमात्मा तुम मेरे सर्वस्व हो, मेरे लिए सब कुछ हो, यू आर माई ऑल, ये भगवान को कहा जा रहा है। तो I hope आपको पहला श्लोक समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ती हूं नेक्स्ट श्लोक की तरफ। अस्मान विद्याम सुबुद्धिम च प्रदेहि, सुकर्माणि कर्तुम देहे बलम देहि, अस्मान देशभक्ति सुविचारम च देहि, देवः सदा सद्गुणान प्रदेहि। अस्मान मतलब हम, हमें, विद्या मतलब विद्या, सुबुद्धि मतलब अच्छी बुद्धि, च मतलब और, प्रदेही मतलब प्रदान करो, हमें विद्या और सुबुद्धि प्रदान करो।
सुकर्माणि, सुकर्म अच्छे कर्म करने के लिए, कर्तुम होता है करने के लिए, सुकर्मानी अच्छे कर्म, अच्छे कर्म करने के लिए देहे बलम देही, हमारे शरीर में देह होती है हमारा शरीर, हमारे शरीर में बल दो। असमान देशभक्ति, हमें, असमान मतलब हमें, देशभक्ति सुविचार यानी कि अच्छे विचार, च मतलब और, देही मतलब दो, देवा मतलब प्रभु, सदा मतलब हमेशा, सदगुणान मतलब सदगुण, प्रदेही मतलब प्रदान करो। तो कह रहा है असमान देशभक्ति, हमें देशभक्ति और अच्छे विचार दो। हे प्रभु, देवा किसे कहा गया? परमात्मा को। हे प्रभु हमें सदा सद्गुणान प्रदेही, सदा सद्गुण प्रदान करो। I hope six class के स्टूडेंट्स वंदना के दोनों श्लोक अच्छे से समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपको कुछ भी समझ में ना आया हो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बता दीजिएगा। अब मैं बढ़ती हूं आपकी बुक एक्सरसाइज की तरफ। चलिए स्टूडेंट्स, बुक एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन है आपका, अधो लिखिता नाम, अधो होता है नीचे, लिखिता नाम नीचे लिखे गए, प्रश्ना नाम प्रश्नों के, उत्तरानी मतलब उत्तर, एक पदेन एक पद में, वन वर्ड में संस्कृत में लिखें। तो वन वर्ड में आंसर देना है आपको। त्वमेव इदम पदम कस्य प्रयुक्तम, पहले तो इस लाइन का मतलब ही समझिए क्या है। त्वमेव का मतलब तुम ही, इदम मतलब इस, पदम मतलब पद में, कस्य मतलब किसके लिए, प्रयुक्तम मतलब प्रयुक्त हुआ है। तो त्वमेव शब्द जो है वो इसमें किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो परमेश्वर के लिए। तो आंसर आपको सामने प्रोवाइड कर दिया गया है, परमेश्वराय। ओके, माता का अस्ति, माता कौन है? तो माता परमेश्वर है अस्ति। यहां पर माता को परमेश्वर का रूप भी दे दिया गया है। वैसे माता तो हमारी वसुंधरा भी है, है ना, तो परमेश्वर का रूप दिया गया इस पाठ में। ओके, क्योंकि तुम ही माता तुम ही पिता हो, तो आप क्या लिखेंगे? परमेश्वर है। बालक बालिका च काम नमामय, बालक और बालिका किसे नमस्कार करते हैं? परमेश्वर को, तो परमेश्वरम। ठीक है, काम के ऊपर बिंदी है इसलिए आपके आंसर में परमेश्वर के ऊपर भी बिंदी आएगी, परमेश्वरम। कान विद्याम सुबुद्धिम देही, कौन विद्या प्रदान करता है? कहता कि कौन विद्या सुबुद्धिम देही, कौन विद्या और अच्छे अच्छी बुद्धि देगा? कौन मांग रहा है विद्या और सुबुद्धि? बालक बालिका, है ना। क्या सदा सद्गुणान प्रदेही, कहता कौन हमेशा सद्गुण प्रदान करता है? परमेश्वर है। ओके, आगे है निम्नलिखित शब्दों का संस्कृत वाक्यों में प्रयोग करना है। माता तो बहुत इजी वाक्य है, तुम ही मेरी माता हो, यानी कि त्वम मम माता असी। मम का मतलब होता है मेरी, असी का मतलब है, अस्सी का वाक्य बनाना है तब भी आप सेम वाक्य यही बना सकते हैं, त्वम मम माता असी, असी उसमें भी आ गया, असी का मतलब है है। देहे, मम देहे बलम देही, मेरे शरीर में बल दीजिए। ओके, त्वमेव, त्वमेव माता च पिता त्वमेव, ऐसे करके भी लिख सकते हैं, नहीं तो आप लिख सकते हैं त्वम एव मम सखासी, तुम ही मेरे सखा हो। प्रदेही प्रदान करो, तो मेरे मन में अच्छे विचार प्रदान करो, मम मनसी सुविचारम प्रदेही। ओके, I hope आपको एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और दूसरा भी वाक्य प्रयोग समझ में आ गया होगा। थर्ड क्वेश्चन है आपका समानार्थी लिखने हैं, यानी कि अंबा का समानार्थी क्या होगा? माता, वो आपको सामने दे दिया गया है। भ्राता का भाई, संसार का विश्व, शक्ति का बल, जनका का पिता, स्वामीना का स्वामी, शरीर का शरीर में। ओके, फिर है विलोम शब्द। माता का विलोम शब्द क्या होगा? माता का विलोम शब्द यहां पर जननी आना चाहिए था, जबकि यहां गलत लिखा गया है जनकह, लेकिन हम आपको सही लिखकर बताते हैं जननी। ओके बच्चों, तो आप यही लिखेंगे माता का, सॉरी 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 विलोम है ना उल्टा। ओके, माता का जनकह, ठीक है। भगनी बहन तो भाई हो गया, जनकी भ्राता। ज्ञानम का हो गया अज्ञानम, तो अज्ञानम के नीचे हलंत जरूर लगाएंगे, ओके, नहीं तो ये वर्ड हिंदी का माना जाएगा, तो म के नीचे हलंत जरूर लगाएंगे। बालकह का बालिका, निर्बलम का बलम, बलम के नीचे भी हलंत लगेगा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है शब्दों के अर्थ लिखने हैं। तो अमेव का अर्थ होता है तुम ही, नमामय का नमस्कार करते हैं, भरता यानी कि स्वामी, देहे मतलब शरीर में, देही मतलब दो, द्रविणम मतलब धन, बंधु मतलब भाई, आसमान मतलब हमें, सुविचार मतलब अच्छे विचार, सदा मतलब हमेशा। रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है स्टूडेंट्स आगे, वो आप खुद लेसन आपने पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग खुद कीजिएगा। संधि विच्छेद, त्वमेव, त्वमेव का संधि विच्छेद क्या होगा? त्वम धन एव। ओके, सदगुणान, सद धन गुणान, बंधुश्च, बंधु अलग कर दिया, च अलग कर दिया, बंधु के साथ विसर्ग लगा दी, बंधु धन च, सुबुद्धिम, सु अलग कर दिया, बुद्धिम अलग कर दिया। आगे निम्नलिखित वाक्यों का हिंदी भाषा में अनुवाद करना है, तो आपको अनुवाद समझा ही दिया गया है, तो आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। त्वमेव माता असि, तुम ही माता हो। ओके, इसी तरह ये अलग अलग लाइंस की हिंदी आपको करके दे दी गई है। Next question and the last question is, निम्नलिखित वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है। अब तुम मेरे अध्यापक हो, इसका संस्कृत ट्रांसलेशन करना है आपको, तो तुम का त्वम, मेरे का मम, अध्यापक का शिक्षक है, हो का मतलब असि। ओके, तुम मेरे भाई हो, त्वम मम भ्राता असि। तुम हमें बुद्धि और ज्ञान दो, तुम का मतलब त्वम, हमें का मतलब अस्मान, बुद्धि च, और का मतलब होता है च, ज्ञान ज्ञानम, और दो मतलब देही, त्वम अस्मान बुद्धि ज्ञानम च देही। एक बात और स्टूडेंट्स, यहां पर आप अस्ति अस्मि ये नहीं लगा सकते क्योंकि यहां त्वम लगा हुआ है और त्वम के साथ हमेशा असि ही लगेगा। ओके, अगर आपको टेबल आता होगा तो आप समझ गए होंगे कि मैम किसकी ओर इशारा कर रही हैं। जो आपका टेबल होता है स तौ ते, त्वम युवाम यूयम अहम अवाम वयम, तो त्वम के साथ असि ही आता है, क्योंकि जब आप धातु लिखते हैं अस्ति स्थ संति असि स्थ स्थ, तो ऊपर से त्वम के नीचे असि ही आ रहा है। ओके, अच्छे कार्य के लिए शरीर में शक्ति दो, तो अच्छे कार्य होते हैं सुकर्मानी।
के लिए कर्तुम, शरीर में शरीरे, शक्ति बलम, दो मतलब देही। आपकी बुक में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए हैं जिसमें लिखा गया है कवितायाम कवि पिता कम कथयति, यानी कि कविता में कवि पिता किसको कहता है? देवम, ईश्वरम, बंधुम या सखीम। तो आंसर होगा ईश्वरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कवितायाम ईश्वर किम अस्ति, कविता में ईश्वर कौन क्या है? माता च पिता, बंधु, सखाम, उपर्युक्त सर्वाणी, यानी कि सभी के लिए ईश्वर कहा गया है, माता के लिए, पिता के लिए, बंधु के लिए और सखा के लिए। I hope first chapter 6 class के स्टूडेंट्स को अच्छे से समझ में आ गया होगा। जल्दी मिलती हूं आपको आपके नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Till then good bye everyone.